Hello everybody, welcome to Mystic World 11-11 आज ये आप लोगों की Pick A Card Reading है और आज हमारा ये question होगा You versus them आप क्या feel करते हैं, आपके partner क्या feel करते हैं और हम ये भी देखेंगे bonus के दौर पर कि क्या आपकी शादी उनसे होगी या नहीं तो ये दो चीजें होगई आज की reading में कुछ भी शुरू करने से पहले मैं हमेशा ये कहती हूँ कि इन Cards में possibility आती है आपकी final destination सिर्फ divine source को पता है सिर्फ divine source को पता है कि finally आप लोगों की जिन्दगी में क्या होना है इसलिए आपने अपने दिल और दिमाग को open रखना है इसके लावा मेरे जितने भी subscribers हैं आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया Thank you so much आप लोगों के प्यार और support के लिए I truly deeply appreciate each one of you and I love you all तो इसके लावा मैंने Instagram का link दिया है अपना description में अगर आप चाहें तो आप मुझे वहाँ पर भी follow कर लीजिएगा और मैं personal readings बिल्कुल भी नहीं करती हूँ In future के लिए मैं जरूर plan कर रही हूँ लेकिन अभी मैं नहीं करती हूँ तो ये मैंने आप लोगों से सारी बाते करनी थी अब हम start करते हैं Option no.1 ये yellow crystal है Option no.2 blue crystal And option no.3 ये है तो जो भी आपको पसंद है आप चूज कर लीजिए Time stamps भी मैंने description में दिये हैं Skip करके आप अपना answer देख सकते हैं अगर आप video को pause करना चाहते हैं कोई problem नहीं आप pause करके meditate कर सकते हैं और select कर सकते हैं मैं start करूँगे option no.1 से जिन लोगों ने option no.1 यानि कि ये वाला crystal choose किया था ये आप लोगों की reading होगी और हम देखेंगे कि आपकी और उनकी energy क्या है क्या personality है क्या हो रहा है आज कल oracles हम बाद में देखेंगे उनकी तरफ से आपके लिए messages होंगे और spirit की तरफ से messages भी होंगे ये मैं आपको intro में बदाना भूल गी थी तो पहले तीन cards आपके लिए हैं we have three of cups the hermit and five of swords तो यहाँ पर air, water, earth आगया Libra, Gemini, Aquarius, Spices, Cancer, Scorpio and Virgo strongly यहाँ पर मुझे नजर आ रहा है all right तो आपको हो सकता है celebrations का shock हो आपको दोस्तों में जाना अच्छा लगता हो आप अपने दोस्तों के साथ एक healthy time spent करना पसंद करते हों लेकिन इसके साथ साथ आप soul searching भी करते हैं आप बहुत ज़्यादा जिन्दगी को deeply और intensely सोचते हैं और different aspects life के बारे में सोचते रहते हैं अक्सर अकात आपकी लोगों से लड़ाई हो जाती है conflicts में घरे रहते हैं परिशानियों में घरे रहते हैं आपकी energy मुझे इस तरह की नजर आ रही है number five, three, nine किसी के लिए significant हो सकता है यहाँ पर तो यह सारी मुझे आपकी दवीवर आपकी energy नजर आ रही है और recently आपने शायद बहुत ज़दा socialize किया और उसके बाद आपको feel हुआ कि आपको थोड़ा सा inverse जाना चाहिए और चीजों को और deeply सोचना चाहिए समझना चाहिए soul searching का process आपका चल रहा है और आप बहुत deeply चीजों को सोच रहे हैं बहुत deeper level पर और परिशान लग रहे है मुझे आप लोग mental conflict हो सकता है आपकी किसी से लड़ाई हुई है या तो अपने partner से हुई है या घरवालों से हुई है या work place पर हुई है आप देख लीजे कैसे कहां पर हुआ ये मुझे लग रहा है आपकी energy के लिए अब आपके partner की energy देखते हैं we have four of pentacles page of swords and the chariot ये आपके partner की energy के लिए three cards है यहाँ पर Pisces, Cancer, Scorpio, Libra, Gemini, Aquarius Taurus, Virgo, Capricorn उनकी energy के लिए नज़र आ रहा है मुझे यहाँ पर fire की कमी नज़र आ रही है और शायद थोड़े से action की भी कमी है लेकिन with the chariot action यहाँ पर होगा ये दो cards हैं जो कि हम आखर में देखेंगे कि आपकी उनसे शादी होगी या नहीं तो आपके partner थोड़े से जिद्दी लगते हैं उनके जमीन के जायदाद के possession का कोई यहाँ पर मसला मुझे लग रहा है आपके partner के हवाले से number four किसी के लिए significant हो सकता है seven हो सकता है आपके partner को clarity चाहिए आपके partner आजकल एक ऐसे face से गुजर रहे हैं जहां पर उन्होंने कुछ चीज़ें clear करनी है अपनी जिन्दगी में या तो energy clearing का मौमला है या यह possessions का जो मैंने आप से कहा कोई जायदाद का कोई पैसों का मसला लगता है जिसे उन्होंने clear करना है with the chariot बहुत quickly यह से clear कर लेंगे थोड़े से आपके partner मुझे जल्दबाज लग रहे है थोड़ी सी energy उनकी immature है आपकी निस्पता बहुत ज़दा maturity में नज़र आ रहे है मुझे आपके partner थोड़े से immature नज़र आ रहे है लेकिन यहाँ पर शायद वो change होंगे यहाँ पर possibility है जो मुझे नज़र आ रहा है तो आपके partner के साथ मुझे लगता है आपकी थोड़ी सी बहस हुई है या लड़ाई हुई है और आपके partner बहुत ज़दा जिद कर रहे हैं किसी मौमले पर आपके partner अपने point of view से अपने एक नज़रीय से नहीं हट रहे हैं और आप ने चूज किया है हर्मिट मोड में जाना आपने फिर ये सोचा कि ये तो fight करना ये तो अपनी जिद खतम कर ही नहीं रहे तो फिर मैं खामोश हो जाऊँ ये मुझे energy आपकी नज़र आ रही है और आपके partner जिद में हैं बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा घुसे वाली energy में है और बहुत ज़्यादा clear और straight forward energy में है आपके partner अभी सुनने के mood में नहीं है वो कुछ अपनी चीज़ें करने के mood में नज़र आ रहे हैं और आपने चूज किया है हर्मिट मोड में जाना क्योंकि शायद आपके इन से बहुत ज़्यादा fight हो गई और अब आप मजीद इन के साथ बहस करना नहीं जा रहे हैं और आप हर्मिट मोड में जा रहे हैं आप में से कुछ लोगों के लिए मुझे ये लगता है कि शायद आपके partner ने आपको block किया है लेकिन आपके partner आपको social media पर stock कर रहे हैं बिल्कुल आप पर इनकी पूरी नजर है they are spying on you yes, clearly मुझे यहाँ पर ये नजर आ रहा है आपके partner आपको लेकर भी मुझे लगता है कि possessive है yes, आपको भी possessive करना चाते है आपको चोड़ना नहीं चाते है ये भी मुझे नजर आ रहा है मुझे आप लोगों का relationship बहुत ज़दा practical नजर आ रहा है यहाँ पर emotions की कमी नजर आ रही है मुझे, यहाँ पर मुझे passion की कमी नजर आ रही है ऐसे लग रहा है जैसे relationship बहुत पुराना हो गया है या इसमें spark कम हो गया है या इसमें जो एक fresh new energy थी शुरुवात में relationship के वो कम हुई है क्योंकि बहस बहुत ज़ादा हो रही है आए दिन लडाईया हो रही है और आप explanations दे देकर ठक चुके हैं और आपके जो partner है वो अपनी जित से हट नहीं रहे हैं कुछ इस तरह के मौमलात मुझे आप लोगों के नज़र आ रहे है औरिकल्स देखते है We have again number seven stand your ground तो आपके partner तो मुझे इसी energy में नज़र आ रहे है वो हिल नहीं रहे अपने perspective से Then we have material harvest number nine दो बार आ गया और seven भी यहाँ पर दो बार आ गया क्योंकि यहाँ पर possession का अगर कोई मौमला आपके partner का है कोई जमीन का जायदात का पैसों का मौमला है तो उसमें आपके partner को कामयाबी मिलेगी material harvest मिलेगा और अगर आप लोगों के दरमयान financial issues की वज़़ा से commitment नहीं हो पा रही है तो financial मौमला आप लोगों के मुझे अच्छे होते हुए नजर आ रहे है then we have between worlds नमबर three ये भी दोबारा आ गया पहले भी आया था हमरे पास तो ये मुझे आपकी energy ज़ादा लग रही है between worlds देखिये ना आप spirituality को और दुनिया को साथ ले लेकर चल रहे है between worlds इसके इलावा शायद आपको जिन्दगी में हमेशा choices मिली है शायद आप हमेशा अपने आपको दर्मियान में ही किसी situation के पाते है ना इधर जा पाते है ना उधर जा पाते है कुछ इस तरह का भी शायद हो सकता है लेकिन इसके इलावा आप spirituality से भी connect है आप real world को 3D world को भी लेकर चल रहे है balance लेकर चल रहे है लेकिन कभी कबार आप दर्मियान में होते हैं किसी भी situation के और आपको पता नहीं चलता कि अब मैं इस तरफ रहूं या उस तरफ रहूं तो कुछ इस तरह की मुझे आपकी energy लग रही है then we have blessed बिलकुल आप blessed तो हैं ही चायद आपको लगता है कि आपके partner आपकी जिन्दगी में हैं तो आप blessed हैं लेकिन regardless you are blessed आपको ये बताया जा रहा है आपकी जिन्दगी में बहुत सी ऐसी चीज़े हैं जिनको अगर आप देखेंगे तो आपको महसूस होगा कि you are blessed then we have new love कुछ लोग शायद new love ढून रहे हैं इस love से तंग आ चुके हैं ठक चुके हैं और उन्हें अपनी जिन्दगी में नया love चाहिए a new person has stirred your romantic feelings इसके इलावा ये भी हो सकता है कि आपने अपने पार्टनर को कहीं पर देखा है और किसी पार्टी में आप इन से मिले किसी gathering में आप इन से मिले celebration के दौरान किसी की शादी में या किसी के birthday पर मिले और आपको ये पसंद आए और आप अपनी feelings इन से कहने से डरते है या तो अगर आपने इनको अपनी feelings बता दी तो इन्होंने शायद आपको इंकार कर दिया या कुछ इस तरह की situation भी कुछ लोगों के लिए मुझे लग रही अगर तो ये new love है लेकिन आपकी जिंदगी में new love भी आने वाला है या पिर अगर new love नहीं आ रहा तो it means कि आपका जो old relationship है जो कि ये relationship है जिसमें spark खतम हो गया था ये एक new love के जैसा आपको लगेगा और आपको इसमें एक refreshed energy महसूस होगी आने वाले दिनों में और आपको blessed महसूस होगा yes ये भी मुझे कुछ लोगों के लिए नजर आ रहा है then we have codependency addictions are affecting your romantic life तो आपके partner की कुछ addictions हो सकती है जो आपकी romantic life को affect कर रही है कुछ चीज़ें हो सकती है या फिर कोई codependency के issues हो सकते हैं पैसों के मौमलात में और different इस तरह की चीज़ें हो जिसकी वज़े से आप लोग का relationship जो है आप लोगों का उसमें problems आ रहे हैं इस वज़े से commitment नहीं हो पा रही है ये देखिए उनकी तरफ से आपके लिए message I'm working hard तो आपके जो partner है वो hard work कर रहे है और ये material life में हो रहा है material harvest उने मिलेगा तो मुझे बहुत ज़दा group number one आप लोगों के लिए लग रहा है कि finances की वज़ा से बहुत ज़दा आप लोगों की situation खराब है अगर तो खराब है You are so kind to me तो yes उनको ये पता चल गया कि आप उनके साथ बहुत अच्छे रहे उन्होंने शायद आपको डांटा आपके साथ misbehave किया है उन्हें ये बात पता है 9 यहाँ पर thrice आ गया तो 9 बहुत significant है You are my everything वो आप से ये कह रहे है कि आप उनका सब कुछ है I admire you Number 3 भी यहाँ पर दोबारा से आ गया तो 3, 9 बहुत ज़्यादा significant है 7 बहुत ज़्यादा significant है Spirit की तरफ से कुछ messages देखते हैं फिर हम इस पर और बात करेंगे You are a warrior Yes, ये मुझे आपके लिए ज़्यादा लग रहा है क्योंकि आप अकसर परिशान रहते हैं Fights में घिरे रहते हैं लोगों से अकसर उकात आपकी Fights हो जाती है Conflict हो जाता है Open your eyes आप से ये कहा जा रहा है Open your eyes Clarity आपको मिलेगी Don't trust them तो कुछ लोग हो सकता है आप ये सोचते हों कि आपको उन पर trust नहीं करना चाहिए और शायद उन्हें ऐसा महसूस होता है कि उन्हें आप पर trust नहीं करना चाहिए There is something better for you तो ये मुझे लगता है कि आप अकसर सोचते हैं जब आपकी इसे मुसलसल लड़ाई Conflict होता है तो फिर आप सोचते हैं कि शायद आपके लिए कुछ बेहतर होगा जो कि new love होगा और आप शायद इस situation से कभी कबार निकलने का सोचते हैं इन से दूर जाने का सोचते हैं You should wait for the right time तो आपको ही कहा जा रहा है कि कोई भी decision लेने से पहले इनको छोड़ना है या इनके साथ रहना है किसी भी decision से पहले आप wait कीजिए इनको तो से time दीजिए Accept your situation Yes, आपको ही कहा जा रहा है कि जो अभी आपकी situation है उसको fully accept करें And go with the flow की policy अपनाए थोड़ा सा right time का wait करें चीजों को normalize होने में balance होने का wait करें और उसके बाद ही आपको action लीजिएगा They are not interested in you हो सकता है कि आपने इन से बात करना चाहा और शायद आपको लगा कि वो आप में interested नहीं है और शायद उन्होंने आप से ये कह भी दिया हो कि वो आप में interested नहीं है कुछ इसकी सम का relationship आप लोगों का हो अगर तो ये new love है तो अभी आप लोग शायद romantically involved एक दूसरे में ना हुए हो देख लीजिए आपकी क्या situation है ये messages आप से कैसे resonate कर रहे है then we have find your balance तो आप अपना balance ढूंड रहे है with the hermit अगर आप इस mood में है hermit mode में है तो आप अपना balance ढूंड रहे है आप ढूंड रहे हैं कि unconfessed चीज़े हैं यहाँ पर अभी confessed नहीं किया है आप लोग उने एक दूसरे से प्यार और आप लोग अपनी जिंदगी के डिफरेंट directions में हैं आप दोनों different हैं और वो अपना कुछ कर रहे हैं जिंदगी में और आप अपना कुछ कर रहे हैं आप शायद family बनाने की तरफ जाना चाहते हैं लेकिन आपका भी यह process इस वक्त चल रहा है कि जिसमें आप soul searching कर रहे हैं और different चीज़ों के बारे में भी जान रहे हैं आप शायद इन में involved हैं अपने person में लेकिन यह मुझे new love कुछ लोगों के लिए लग रहा है कुछ लोगों के लिए लग रहा है कि love start हुआ ही नहीं है तो हमारे पास यह जो दो cards थे अब हम देखेंगे कि उनसे आपकी शादी होगी या नहीं वाउ, we have ten of pentacles and judgment तो यहाँ पर legal matters मैंने जैसे पहले मुझे नजर आया था कि आपके person के हो सकते हैं तो legal matters मुझे यहाँ पर बिलकुल लग रहे हैं आपके person के लेकिन यहाँ पर spiritual awakening होगी आपकी तो हो चुकी आपके person की होगी आपके person को कुछ realizations होगी यहाँ पर majorly कुछ होगा with a judgment card major realizations होगी wake up call मिल रही है आपके person को कि वो अपने patterns को बदले वो mature हो, maturity की तरफ आए जिद छोड़ दे, बचगाना हरकतें छोड़ दे and then we have 10 of pentacles जो के complete family है material harvest भी है और जबरदस्त complete bliss है तो यहाँ पर बिलकुल possibility है group number one कि आपकी इंसे शादी जरूर होगी इन cards में बिलकुल यह possibility है कि आपकी इंसे शादी होगी अभी जो भी आपकी problems चल रहे हैं जो भी आप लोगों का conflict चल रहा है जो भी differences आप लोगों के चल रहे हैं वो resolve हो जाएंगे, यहाँ पर possibility है कि आपका new love है अगर यह तो यह love आपका start हो जाएगा और it will lead to marriage वाओ, तो group number one यह आप लोगों की reading थी कुछ भी resonate किया, helpful रहा आप लोगों के लिए मुझे जरूर comment section में बताईगा अगर आप नए थे मेरे channel पर like कीजेगा, share कीजेगा और subscribe करना मत भूलिएगा जिल लोगों ने option number two यानि के यह वाला crystal choose किया था यह आप लोगों की reading होगी और हम देखेंगे के आपकी energy क्या है आपके partner की energy क्या है उनकी तरफ से आपके लिए messages भी होंगे spirit की तरफ से भी guidance होगी तो देखते हैं के आपकी क्या energy है तो पहले तीन cards आपके energy के लिए होंगे we have ten of wands we have night of cups and we have six of swords तो यहाँ पर एरीज, लियो, sagittarius, spices, cancer, scorpio, libra, jamina, aquarius earth sign नहीं है आपकी energy में आप बहुत जदा burdened हैं बहुत जदा ठके हुए हैं कुछ लोग मुझे बिमार भी लग रहे हैं कुछ लोग शायद workload की वज़ा से बहुत जदा बिमार हैं लेकिन जिन्दगी में आपने बहुत struggle की है जिन्दगी में आपने अपना बोज भी उठाया है और शायद दूसरों का भी उठाया है और कुछ unnecessary burden भी उठाया है लेकिन अब वक्त आ गया है कि आप इस burden को गिरा दें और अपने लिए कुछ करें आप प्यार के बारे में लव के बारे में सोच रहे हैं relationships के बारे में सोच रहे हैं आप में से कुछ लोग का लव शायद उन से दूर चला गया आप शायद long distance relationship में हैं शायद बहुत जदा hurdles हैं बहुत ज़्यादा देख लीज़े आप से क्या resonate कर रहा है number 10 है यहाँ पर number 6 है यहाँ पर आप मुझे बहुत sad नजर आ रहे हैं मुझे लगता है कि कुछ past baggage है जो आपको परेशान करता है जो आपको sad करता है आप में से कुछ लोग travel का शायद सोच रहे हो travel बहुत ज़्यादा involved लग रहा है मुझे किसी ना किसी तरह से travel agent हो सकता है कोई आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा overburdened नजर आ रहे हैं बहुत ज़्यादा परेशान नजर आ रहे हैं love के बारे में भी सोच रहे हैं किसी को love offer करने के बारे में भी सोच रहे हैं या हो सकता है कोई आपको love offer दे अब आपके partner की energy देखते हैं we have three of swords libra, gemina, aquarius nine of swords, libra, gemina, aquarius then we have queen of cups Pisces, cancer, scorpio तो यहाँ पर third party situation आ गई बहुत heartbreak है बहुत ज़्यादा तकलीफ है sleepless nights है परिशानी है, burden है and again love तो है ही मुझे लगता है कि आप अपने जो partner है उन्हें बहुत ज़्यादा love offer दे रहे थे बहुत ज़्यादा commitment शायद उन से मांग रहे थे और वो अभी आपको नहीं दे पा रहे है कुछ problems है third party है, जिस वज़ा से आप दोनों ही बहुत ज़्यादा परेशान है आपके जो partner हैं, उनकी भी sleepless nights है depression में गए हुए है बहुत परेशान नज़र आ रहे हैं और आप भी बहुत ज़्यादा over burdened है तो आप लोग बहुत ज़्यादा challenges face कर रहे है यहाँ पर knight of cups है and we have queen of cups तो आप दोनों एक दूसरे को अपना counterpart देखते हैं आप दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं लेकिन मुझे यह लग रहा है कि circumstances कुछ बहुत ज़्यादा difficult है और आपके लिए तो मुझे लग रहा है financial crisis भी है आप लोग शायद financial crisis से भी गुजर रहे हैं बहुत ज़्यादा ठके हुए हैं बहुत ज़्यादा परिशान है और शायद आप लोगों को समझ नहीं आ रही कि अब आपको क्या करना चाहिए आपके जो पार्टनर है वो भी परिशान है उन्हें नहीं समझ आ रही किस तरह उन्होंने इस third party में से निकलना है क्या करना है उन्होंने तो यह मुझे energy आप लोगों की नजर आ रही है आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा सोचते हैं deep thinker हैं और emotions से भी attach हैं आप भी emotions से attach हैं और यहाँ पर water और air बहुत ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा आप लोग deep thinkers हैं और बहुत ज़्यादा soul level पर जाकर emotionally intensely हर चीज़ को feel करते हैं और सोचते हैं आप दोनों की energy कुछ इस तरह की है आपके partner भी बहुत ज़्यादा तकलीफ में है आपके partner के शायद back to back कुछ relationships खराब हुए है या मुझे लगता है कि आप दोनों के दरम्यान बहुत fight हुई है या कुछ हुआ है जिसकी वज़े से heart broken है आपके partner तो ये मुझे आप लोगों की energy नज़र आ रही है group number two आप भी बहुत ज़्यादा दुखी है आपके partner भी लेकिन आप लोग एक दूसरे से प्यार बहुत करते हैं बिल्कुल clearly मुझे ये नज़र आ रहा है औरिकल्स देखते है number six memories of love मुझे लगता है कि आप लोगों का relationship कुछ लोगों का end हो चुका है number six याँ पर twice आ गया और ये आपके soul media twin flame हो सकते है बड़ा challenging connection है आप लोगों का मुझे बहुत ज़्यादा strongly लग रहा है कि जब आप लोगों का love स्टार्ट हुआ उसके कुछ यहर से बाद distance आ गया दरम्यान मे third party या फिर आ गई या बहुत ज़्यादा distance आ गया जिसकी वज़ा से आप लोगों का relationship problems में चला गया और आजकल मुझे लगता है आप लोगों का कोई contact नहीं चल रहा है तकलीफ से गुजर रहे हैं आप लोग और separation से गुजर रहे हैं क्योंकि we have memories of love वो भी रात को जब सोने लगते हैं तो सोचते हैं उस प्यार के बारे में उस वक्त के बारे में जो गुजरा आपके साथ जो memories आपके साथ बनी और आपके उपर भी heavily ये सारी memories आ जाती हैं आपके दिमाग के उपर जब आप अकेले होते हैं वो baggage येस जिसका हमने जिकर किया था शुरू में वो आपके पास है वो burden वो तकलीफ आपके साथ है बहुत ज़्यादा आप दोनों एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं लेकिन बात नहीं कर रहे एक दूसरे से क्या वज़ा है आप लोग बात नहीं कर रहे एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मुझे ये लग रहा है group number two इतनी तकलीफ में हैं प्यार भी करते हैं और बात नहीं कर रहे क्या मसला है ego self का मसला है घर वालों का मसला है कुछ भी हो सकते हैं ये मसाइल यहाँ पर किसी में confidence की कमी है किसी की self esteem low है किसी के अंदर बात करने की हिमत नहीं है जजबा नहीं है yes मुझे यह ज़्यादा आपके partner के लिए लग रहा है क्योंकि आप तो बहुत ज़्यादा struggle की है आपने जिन्दगी में और जितनी struggle आपने की है शायद आपने उससे बहुत कुछ सीखा है जिन्दगी ने आपको बहुत सिखाया है बहुत गिराया है और कई दफ़ा आपने खुद को फिर उठाया है कुछ इस तरह की energy है आपकी और आपके partner में शायद confidence की कमी है शायद complex है कोई कुछ इस तरह की मुझे लग रहा है जिस वज़ा से शायद वो आपसे बात नहीं करें लेकिन बहुत सोच रहे हैं आपके बारे में बहुत ज्यादा deeply मुझे लगता है कि शायद अपनी mother के साथ रहते हैं अकेले कोई है यहाँ पर जो single parent के साथ रहता है जो बहुत ज्यादा जिन्दगी में struggle कर रहा है आपके पार्टनर ने भी मुझे लगता है कि वो अपनी mother के साथ life spend कर रहे हैं उनके father नहीं है कुछ trauma है यहाँ पर उनका happy happy आप दोनों एक दूसरे के साथ happy happy life गजारना चाहते हैं मुझे यह लगता है आप लोगों की खाहिश है कि आप दोनों एक साथ जिन्दगी गुजारें happy happy exchanging gifts तो past में शायद बहुत exchange किया आप लोगों ने gifts बहुत अच्छी अच्छी memories हैं आप लोगों की एक साथ जो आप लोगों को बहुत pain दे रही हैं आज कल क्योंकि आप लोग heavily सोचते हैं जब तो आपको वो memories याद आती है जो happy happy time आप लोगों ने गुजारा है जो gifts exchange किये हैं वो शायद आप लोग देखते भी होंगे अक्सर अकेले बैट कर तो मुझे लगता है कि in future भी आपर possibility है कि आप लोग बड़ा अच्छा time spent करेंगे third party खतम हो जागी अगर है तो gifts exchange करेंगे एक दूसरे से मिलेंगे we have flirt extend your light-hearted energy to others and then we have unrequited love there is not enough attraction or chemistry to keep this relationship going तो हो सकता है कि at some point जिन्दगी में आपको इस relationship में लगा कि शायद यहां पर attraction खतम हो चुकी है chemistry खतम हो चुकी है और शुरू शुरू में बड़ी light-hearted energy थी और शुरू शुरू में बड़ा spark था हर चीज़ थी कुछ लोगों से resonate करेगा कुछ लोगों से नहीं करेगा जो आपसे resonate करें आपने वैसे messages रखने तो हो सकता है आप लोगों को महसूस होता है कि अब attraction नहीं रही chemistry नहीं रही है और आपके partner third party में चले गए हैं किसी और में involved हो गए हैं लेकिन ऐसा नहीं है अगर वो किसी में involved हुए भी for the time being उन्होंने सिर्फ flirt किया उनके साथ और बहुत depression में नज़र आ रहे है enjoy नहीं कर रहे है एक तो आप भी बिलकुल enjoy करते वे नज़र नहीं आ रहे आपके partner भी जिंदगी में enjoy नहीं कर रहे है बहुत sad है उनकी तरफ से आपके लिए messages देखते है आपको यह कहा जा रहे है थोड़ा सा light hearted energy में आएं थोड़ा सा परिशानियों से निकलें अपने आपको निकालने की कोशिश करें क्योंकि आप बहुत serious हैं आजकल मुझे यह लग रहा है मेरे viewers बहुत serious phase चल रहा है आपकी जिंदगी का आप बहुत कम मुस्कुरा रहे हैं आप बहुत कम enjoy कर रहे हैं तो आपको एका जारा थोड़ी से extend करें अपनी इस energy को light hearted energy को I tried to forget you बिलकुल आपको भूलने की कोशिश की है आपके partner ने लेकिन नहीं भूला पाए है वो आपको नहीं भूला पाए है बहुत depression में है आपको याद कर रहे है memories of love I want this union exactly हमने ये शादी की reading की है कि वो आपसे करेंगे या नहीं अभी दो cards हमारे पास हैं जो हम आखिर में देखेंगे outcome के लिए number 11 तो yes पहले ही मैंने आपसे कहा था मुझे लगा कि ये बड़ा challenging connection है आपके twin flame या soulmate हो सकते है उनको चाहिए ये union आपके साथ बहुत sad है वो they want this union number 25 भी आया किसी की age हो सकती है 25, 29 हो सकती है 9 plus 2 again 11 होता है I've looked you up online तो online उनने शायद आपको whatsapp पर या किसी social media के through आपको देखा है कहीं पर उनने online शायद वो whatsapp पर अक्सर आपको देखते रहते हैं online please forgive me तो वो आपसे माफी मांग रहे हैं forgiveness चाहते हैं आपसे शायद उनने आपको hurt किया है और वो forgiveness चाहते हैं आपसे stop right now अगर आप बहुत जदा परिशान हैं अगर आप बार बार उनने अप्रोच कर रहे हैं तो stop right now आपसे कहा जा रहे हैं आप देख लीजिए क्या है आपकी situation और आपसे कैसे resonate हो रहे हैं ये words ये spirit की तरफ से messages है stop right now living in the fantasy तो हो सकता है कि पहले you were living in the fantasy लेकिन मुझे आप बहुत practical लग रहे हैं आपने जिन्दगी से बहुत कुछ सीखा है शायद आपके partner fantasy world में रहते थे open your heart आपके partner ने अपने दिल को शायद बंद कर लिया past relationships की वज़ा से और उनको ये कहा जा रहे है कि वो अपना दिल खोले lonely nights आप देखिए हमारे पस nine of swords आया आपके partner के लिए and then we have lonely nights बहुत lonely फिल कर रहे है surrender to the divine source आपको ये कहा जा रहा है surrender to the divine source किसी भी चीज़ को force मत कीजिए orphan exactly मैंने पहले कहा था कि कोई single parenting है या फिर किसी के parents है ही नहीं तो orphan महसूस करते हैं अगर आप दोनों ने एक दूसरे से separation कर ली तो भी आप लोगों को orphan महसूस होता है अकेला महसूस होता है ऐसे लगता है कि दुनिया में कोई नहीं रहा roses शायद आपको roses बहुत जादा नज़र आएं इनसे मिलने से पहले fight for this relationship कुछ लोगों को कहा जा रहा है कि fight for this relationship लेकिन surrender to the divine source ये आप लोगों की reading आई है दो आखरी messages आप लोगों की शादी होगी या नहीं सबसे पहले we have five of pentacles यहाँ पर financial pressure है बहुत ज़्यादा और किसी ने किसी को अकेला छोड़ा है मुश्किल में मुश्किल हालात में God forbid किसी के घर रॉबरी हो सकती है लेकिन यहाँ पे कुछ finances के issues है हो सकता है पैसों की वज़ा से किसी ने किसी को छोड़ा पैसे की खातिर छोड़ा यह भी हो सकता है and then we have page of pentacles लेकिन abundance आ रही है new beginning आ रही है और commitment आ रही है लेकिन छोटी offer से start होगा slowly होगा हर चीज लेकिन होगी जरूर possibility यहाँ पर है कि आपकी इन से शादी होगी लेकिन शादी से भी ज़्यादा मुझे ऐसे लग रहा है कि पहले आप लोगों की engagement होगी इनके साथ small offer से start होगा क्योंकि page हमेशा छोटा होता है एक gift से small gift से start होगा आप लोगों का दुबारा से relationship अगर तो end हो गया तो यहाँ पर possibility बिलकुल है कि आपकी इनके सादी होगी लेकिन यह आसान बिलकुल नहीं है लेकिन अगर यह आपका twin flame relationship है तो बहुत challenges है आप अपनी life में actually बहुत ज़्यादा struggle कर रहे है the viewer और इस वज़ा से भी आपके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है stable होना family बनाना आपके partner के लिए भी बहुत मुश्किल हो रहा है क्योंकि शायद वो single parenting उनके तरफ है आपकी तरफ तो वैसे ही बहुत ज़्यादा struggle है तो यह मुझे मुझे मौमलात कुछ नज़र आ रहे है लेकिन possibility यहाँ पर है कि आपके साथ शादी होगी confirm तो नहीं कहा जा सकता लेकिन possibility है जैसे group number one के लिए तो हमें clear message आ गया था और बहुत-बहुत micro mini steps लेकर आप लोग आगे commitment की तरफ जाएंगे और commitment यहाँ पर possibility है कि आप लोगों की होगी तो यह आप लोगों की reading थी group number two कुछ भी resonate किया पसंद आया आपको मुझे जरूर comment section में बताईएगा अगर आप नए थे मेरे channel पर like कीजिएगा, share कीजिएगा और subscribe करना मत भूलिएगा जिन लोगों ने option number three यानि कि यह वाला crystal juice किया था यह आप लोगों की reading होगी और you versus them देखेंगे आपकी क्या energy है आपके partner की क्या energy है उनकी तरफ से आपके लिए messages भी होंगे आखर में हम देखेंगे कि आप क्यूं से शादी होगी या नहीं औरिकल्स भी है सबसे पहले तीन कार्ड्स आपके लिए होंगे we have king of pentacles we have eight of cups and then six of cups Taurus, Virgo, Capricorn Pisces, Cancer, Scorpio यह मुझे यहाँ पर star signs आपके लिए नज़र आए है आप बहुत ज़दा practical approach रखते हैं बहुत ज़दा mature इनसान है आप अपने partner को आजकल बहुत miss कर रहे हैं childhood memories को miss कर रहे हैं खामोश से दिखाई दे रहे हैं आजकल बहुत ज़दा चीजों पर बहुत ज़दा react नहीं कर रहे हैं आप लोग आजकल और material life में शायद बहुत ज़दा मेहनत कर रहे हैं hard work कर रहे हैं या फिर आपके partner बहुत ज़दा material life पर काम कर रहे हैं और आप बहुत sad हैं इस बात को लेकर के वो आपको time नहीं दे रहे हैं और आप उन्हें बहुत ज़दा miss कर रहे हैं number eight और six किसी के लिए significant हो सकता है या आपका childhood love हो सकता है हर किसी से resonate नहीं करेगा जैसे आप से resonate करेव वैसे लिजेगा कुछ लोगों का हो सकता है कि अगर आप already married है तो आपके इनसे बच्चे हो लेकिन ये बिलकुल unmarried लोगों के लिए ज्यादा reading है जो relationship में है क्योंकि हमने आखर में जानना है कि आपकी शादी उनसे होगी या नहीं लेकिन स्टिल मुझे नज़र आए कि कुछ लोगों की शायद हुई भी है तो इसलिए मैंने उसको discuss कर लिया तो आप बहुत ज़दा mature है और शायदा आपको अपने पार्टनर से भी maturity चाहिए शायदा आपके पार्टनर बहुत ज़दा practical है आप वैसे messages लीजेगा जैसे आप से resonate करें आपको अपने पार्टनर से commitment चाहिए आप उनसे बात करना चाहते हैं आप उनके साथ time spend करना चाहते हैं आप बहुत sad हैं क्योंकि अगर वो बहुत ज़दा material life में काम कर रहे हैं आपको time नहीं दे पा रहे हैं अब उनकी energy देख लेते हैं तो बहुत से messages यहां पर मुझे आ रहे हैं यह दो cards हम आखर में देखेंगे कि उनसे आपकी शादी होगी या नहीं होगी यहां पर एक तो आपके जो partner है यहां पर Libra, Gemina, Aquarius मुझे नज़रा आगया Pisces नज़रा आगया आपके partner की mother का और father का influence बहुत ज़दा नज़रा रहा है मुझे और आपके जो partner है वो थोड़ा सा उनमें बच्पना है थोड़े से sneaky हैं कुछ उनकी चीज़ें आपको बताते नहीं है clearly कुछ भी number seven किसी के लिए significant हो सकता है उनके माबब बहुत strict है और शायद उन्हें शरम आती है आपको बताते हुए ये सारी चीज़ें त्यूंकि शायद उनकी ego हर्ट होती होगी और वो ये सोचते होंगे कि आप क्या सोचेंगे जब वो ये चीज़ें आपको बताएंगे कि उनके माबब का उन पर बहुत ज़दा रोब है और वो अपने माबब के आगे बात नहीं कर सकते है और आप मेचियोर इनसान है आपको कोई ये नो दबाता नहीं है आप अपनी बात मनवा लेते हैं आप अपने पार्टनर की निस्बत एक मजबूत पोजीशन पर है आपके पार्टनर अपने घर में उतने ज़्यादा स्ट्रॉंग शायद नहीं है शायद financially भी stable नहीं है और अपने घर वालों पर totally depend करते हैं और उनकी मदर बहुत strict है, उनके father भी बहुत strict है अगर उने शायद इनके किसी relationship का पता चलेगा तो वो पता नहीं किस तरह से रियाक्ट करेंगे शायद किसी से तो फोन ही चीन ले किसी को कमरे में बंद ही कर दें कुछ ऐसा भी हो सकता है लेकिन बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट है उनके घर का महौल मुझे ये लग रहा है अब कुछ लोगों के लिए मुझे ये नजर आया कुछ लोगों के लिए मुझे ये नजर आरा है कि आपके पार्टनर बहुत स्यादा घुस्से वाले हैं बहुत स्यादा चीजों को अब्सर्व करते हैं बहुत स्यादा खामोश रहते हैं बहुत ज़्यादा लवी डवी आनरजी उनकी नहीं है बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है बहुत ज़्यादा लॉजिकल है आप देख लीज़े आप से क्या रैजिनेट करता है और ये मुझे लग रहा है कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा शेरिंग नहीं करते हैं आपको हर चीज बताते नहीं हैं और शायद आप इस वज़ा से भी सैड होते हैं कि आपको हर चीज वो क्यों नहीं बताते हैं खामोश रहते हैं बहुत ज़्यादा और जो काम भी करते हैं चुपकर करते हैं किसी को नहीं बताते हैं बस चुपके से अपनी हर चीज़ कर ली और आखिर में बताया कि मैंने ये किया है या मैंने ये स्टार्ट किया है या मैंने ये करना है जब कर लेते हैं हर चीज़ उसके बाद बताते हैं तो बहुत ज़्यादा secretive हैं, येस, बहुत ज़्यादा intellectual abilities हैं में, इनकी intuition बड़ी तेज है, चीजों को बहुत keenly observe करते हैं आपके partner, और आजकल भी keenly observe कर रहे हैं, चीजों को समझ रहे हैं, खामोशी से बस observe कर रहे हैं, और वो शायद आपको भी खामोशी से observe कर रहे हैं, औ आप दोनों मुझे काफी different नज़र आ रहे हैं, आप लोगों में differences लग रहे हैं मुझे, आप भी mature हैं लेकिन आपको प्यार भी चाहिए, आपको at the same time love भी चाहिए, आप एक अच्छा time spend अपने partner के साथ करना चाहते हैं, लेकिन आपके partner बहुत ज़्यादा serious हैं, ठीक है, कुछ लोगों के लिए immature partner दिख रहे हैं, जो के बिलकुल depend करते हैं अपने घरवालों पर और उनसे बात नहीं कर पाते हैं, ये मुझे situation लग रही है, आप ऐसे messages लीजिए कर जैसे आप से resonate करें, we have sacrifice, emotional loss, number five है, तो कुछ लोगों का emotional loss हुआ है यहाँ पर शायद, आपको emotional loss यह वला महसूस होता है जब आपके partner आपको attention नहीं देते हैं, sacrifice आपको ऐसे लगता है कि उन्होंने आपको किया है, हो सकता है कि अपने मतलब के लिए उन्होंने आपको sacrifice किया, कुछ लोगों को ऐसा महसूस होता हो, लेकिन कुछ लोगों के लिए यह हो सकता है कि अपने घर टाइम अपनी एक एनरजी सेक्रिफाइस की है एक खुबसूरत टाइम जो आप एक साथ स्पेंड कर सकते थे उन्होंने उसको हमेशा सेक्रिफाइस किया अपने कामों के लिए अगर आपके परसन बहुत ज़दा हार्ड वरकिंग हैं तो उन्होंने अपने काम के लिए अपने मिटेरियल लाइफ के लिए सेक्रिफाइस किया उस टाइम को जो उन्हें आपके साथ भी स्पेंड करना चाहिए था क्योंकि एकसेस ओफ एवरिफिंग इस बैड अगर वो बहुत ज़दा काम कर रहे हैं आपको टाइम नहीं दे रहे तो यह भी गलत है अगर वो सिर्फ आपकी को टाइम दिये चले जा रहे हैं और मिटेरियल लाइफ में कुछ लिए तो यह भी गलत है तो शायद उन्होंने सेक्रिफाइस आप दुनों के टाइम को हमेशा किया शायद जब आप लोगों के मिलने की बात आती थी उन्होंने आपको ये कहा कि मुझे तो काम है मुझे तो अभी नहीं मिलना है कुछ इस तरह की चीज़ें मुझे नज़र आ रही है तो सेक्रिफाइस यहाँ पर किसी ने बहुत ज़दा किसी को किया है और एमोशनल लॉस दूसरे ने महसूस किया है तो कुछ लोगों ने तो सेक्रिफाइस अपने घर को कर दिया और ट्रेवल करके शायद दूर चले गए कहीं और उन्हें अब पीस नहीं है वहाँ पर कुछ लोगों को लगता है कि उमर गुजरती जा रही है टाइम गुजरता जा रहा है और शादी नहीं हो रही है और आपके मुझे पर्सन टीचर हो सकता है कि हो कुछ लोग डॉक्टर हो सकते है कुछ लोग स्पिरिच्वल टीचर हो सकते है लॉस से किसी का तालुक हो सकता है लॉयर हो सकता है कोई देख लीजी आप येस मुझे ये चीज़े नज़र आ रही है कोई आर्मी में भी हो सकता है बट यहाँ पर जादा मुझे टीचर के हवाले से पढ़ाने के हवाले से नज़र आ रहे है किसी ना किसी तरह किसी को पढ़ाते होंगे तो ये चीज़े मुझे आपर नज़र आई है तो आप से ही का जा रहे हैं कि अपने आपको सबसे पहले प्यार करें किसी और को भी करने से पहले क्योंकि जब आप अपने आपसे प्यार करेंगे अपनी वर्थ का आपको पता होगा तो आप less के लिए settle down नहीं होंगे अगर कोई आपको बार बार sacrifice कर रहा है emotional loss में आप जा रहे है तो फिर आप अपने आपसे प्यार करें self love is very important और जो इनसान अपने आपसे प्यार नहीं कर सकता वो किसी से नहीं कर सकता क्योंकि पहला रिश्टा सबसे पहला हमारा अपने आप से है और अगर हम अपने आप के साथ अच्छे नहीं है तो फिर हम किसी के साथ भी अच्छे नहीं है और ये एक truth है bitter, bitter truth you know then we have religious factors your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path तो आप मैंसे कुछ लोगों का मुझे लगता है कि religious factors हो सकते हैं यहाँ पर factors हो सकता है religion different हो आप लोगों का जिसकी वज़ा से आप लोगों के थोड़े से मसाइल पैदा हो रहे हो क्योंकि हमारे पास high priestess आया ये बड़े religious किसम की मुझे vibes आती है the high priestess से even if they are a male or female बिल्कुल gender specific नहीं है ये the high priestess अगर आप इसको ना भी कहें the high priest कह लें king of swords को आप king of swords ना भी कहें लेकिन एक sword की energy अगर आप कह लें चाहे male या female तो शायद इन के लिए अपना religion बहुत important है और यहाँ पर religious factors हो सकते हैं differences आप लोगों के जिस वज़ा से आप लोगों का relationship difficult है और शायद religion की वज़ा से religion की वज़ा से उन्होंने आपको sacrifice कर दिया आप emotional loss में गए और शायद उन्हें बहुत देर लगी आपको accept करने में religious factors की वज़ा से देख लीजी आप से क्या resonate कर रहा है लेकिन ये भी हो सकता है कि उनको तो कोई मसला ना हो लेकिन उनके घरवालों को मसला हुआ आपके religion से तो ये भी हो सकता है उनकी तरफ से आपके लिए messages I still have your pictures तो उनके पास आपकी pictures अभी भी है आपकी pictures को अक्सर देखते रहते है हमारे पस six of cups आया था memories को याद करने का card है How can you love a person like me तो शायद वो ये सवाल आपसे इस दे भी करें कि मेरा तो religion different है आप मुझसे कैसे प्यार कर सकते हैं मेरे तो घरवाले आपके religion कोई accept नहीं कर रहे हैं आप मुझसे कैसे प्यार कर सकते हैं मैंने अपने घरवालों के वज़े से आपको sacrifice कर दिया Then how can you still love me ये question उन्होंने आपसे किया है I know how to fix things Waiting for the right time तो वो चीज़ों को fix करना चाहते हैं अगर आपकी ending हो गई है अगर आपको उन्होंने sacrifice कर दिया totally आपको block कर दिया खतम हो गया relationship वो fix करना चाह रहे हैं चीज़ों को दोबारा से लेकिन वो right time का wait कर रहे है Your beauty still moves me तो आपकी pictures भी हैं उनके पास आपकी खुबसूरती अभी भी उन्हें भाती है अभी भी आपको पसंद करते हैं और आपकी pictures को देखते रहते हैं आपको miss करते हैं चीज़ों को settle down होना चाहते हैं आपके साथ चीज़ों को दोबारा से renew करना चाहते हैं fix करना चाहते हैं और वो इतने powerful हैं कि वो fix कर सकते हैं अगर तो आपके person बहुत you know जो मैंने बताया था आप लोगों को strict हैं, गुस्ते वाले हैं logical हैं तो वो इतने powerful हैं कि वो चीज़ों को fix कर सकते हैं लेकिन अगर अगर अपने घरवालों के influence में हैं अगर अभी इतने powerful नहीं है तो फिर उनके लिए थोड़ा सा difficult होगा लेकिन वो fight करेंगे घरवालों से आपके लिए मुझे ये भी लगता है this is not the end बिलकुल मैंने आप से कहा ये end नहीं है this is not the end अगर आपको लगता है कि end है no there is hope बिलकुल यहां पर hope है they will call text you वाओ अगर आपको call नहीं आ रही है अगर आपको block किया कुछ भी ऐसा बात नहीं चल रही they will call you or text you वाओ ये एक extra आप लोगों के लिए message यहां पर आगया they found someone else अगर आपको ऐसा लगता है तो ऐसा नहीं है या शायद कभी कबार उन्हें ऐसा लगता है कि आपको कोई और मिल गया या किसी ने आपको approach किया this is not the right time तो ये बिलकुल right time नहीं है अगर आपने ये सोचा है कि आप उन्हें call करेंगे ये text करेंगे तो ये ठीक time नहीं है उन्हें खुद करने दीजिए they are missing you बिलकुल वो आपको miss कर रहे हैं उनके पस तस्वीरे हैं आपकी single तो देखिए न अगर आपको लगता है कि they found someone else no single है अगर उनको लगता है कि आपको कोई और मिल गया no आप तो single है आप तो उनका इंतजार कर रहे है let it flow तो बिलकुल उन्होंने इस वक्त ये policy अपनाई हुई है let it flow की go with the flow की आप भी ये policy अपनाई last two cards जिसमें हम देखें कि आप किन से शादी होगी या नहीं और देखिए हमारे पस क्या है the sun card जो सबसे खुबसूरत card है और ये yes card है यानि कि आप किन से शादी होगी बिलकुल होगी लेकिन we have seven of wands जो के struggle है fighting against the obstacles obstacles बहुत आएंगे challenges बहुत आएंगे लेकिन you will do it और वो भी ये कर सकते हैं और वो करेंगे fight आप के लिए ये हमें clear message आगया जाते जाते बहुत जबरदस्ट तो the sun है yes complete bliss happy family जबरदस्ट बहुत खुबसूरत refreshing energy है transformative energy है transformation होगी याँ पर आप दोनों की आप दोनों struggle करेंगे और फिर transform होंगे और आप दोनों एक होंगे वाउ आप कीन से शादी होगी बिलकुल होगी जबरदस्ट यहाँ पर possibility आई है of course मैं यह हमेशा कहती हूँ कि divine source को final destination आपकी पता है लेकिन इस reading में यह आया है कि आपको fight करना होगा आसान नहीं होगा और कोई भी relationship आसान नहीं होता है और आप fight करेंगे willingly वो भी willing है करने के लिए इसमें सबसे इच्छी बात यह है कि आपके partner ने give up नहीं किया है give up नहीं करेंगे fight करेंगे और फिर the sun है वाउ तो यह आप लोगों की reading थी group number 3 कुछ भी resonate किया पसंद आया आप लोगों को मुझे comment section में जरूर बताईगा अगर आप नए थे मेरे channel पर like कीजीगा share कीजीगा और subscribe करना मत भूलिएगा तो यह आज का pick a card reading थी तो मुझे उमीद है कि आप लोगों को पसंद आयी या आप लोगों के लिए इसमें कुछ helpful रहा इसके लावा बहुत से लोग यह कहते हैं कि collective reading में ना किया करूँ सिर्फ pick a card किया करूँ तो कुछ लोगों को collective पसंद होती है कुछ को pick a card पसंद होती है और आप लोगों ने देखा कि मैं एक दिन collective कर लेती हूँ एक दिन pick a card कर लेती हूँ क्योंकि balance करके हर चीज़ को चलना मेरे लिए बहुत ज़दा important है सब लोगों की राय मेरे लिए important है अब सब का feedback मेरे लिए important है और ऐसा कभी भी नहीं होगा कि मैं pick a card ना करूँ और सिर्फ collective करती जाऊँ और ऐसा भी कभी नहीं होगा कि सिर्फ collective करती रहूँ और pick a card ना करूँ तो मैं दोनों balance करके चलना चाह रही हूँ मेरी बहुत कोशिश है कि आने वाले दिनों में मैं रोजाना एक pick a card और एक collective किया करूँ तो बहुत मेरी ये कोशिश है आप लोगों के साथ live sessions करने की भी मेरी बहुत कोशिश है मेरी भरपूर कोशिश है कि मैं आने वाले दिनों में live भी आया करूँ और आप लोगों के जितने भी question and answers होते हैं वो हम कर लिया करें उस session में तो बस मुझे थोड़ा सा time or चाहिए आप लोग मेरा साथ थोड़ा सा or दीजेगा आप लोगों ने already बहुत दिया है thank you so much आप लोगों के प्यार के लिए आप लोग जो compliments देते हैं जो comments में पढ़ती हूँ आप लोगों के इतने खुबसूरत comments करते हैं thank you so much I really really appreciate each one of you आप सब लोगों की बहुत respect है मैंने दिल में बहुत प्यार है और ये channel है ही आप लोगों का जो आप लोगों को पसंद है मैंने वही करना है इसके ओपर मैंने अपनी कोई चीज इसमें नहीं डालनी है जो आप लोगों को पसंद है जो feedback मुझे आप लोगों को आता है मैं वही चीज करती हूँ इसके इलावा बहुत से लोग ये समझते हैं कि शायद मैं नराज होगी या कुछ ऐसा और उनकी request पर वीडियो नहीं बना रही ऐसा नहीं है मैं आप लोगों की request पर बिलकुल वीडियो बनाऊंगी दरसल ऐसा होता है अकसर कि जो ज्यादा लोग कह रहे होते हैं तो मैं उस पर वीडियो बना लेती हूँ क्योंकि मैं देखती हूँ कि you know it's a rule के majority is authority तो actually मैं इस पर चल रही होती हूँ लेकिन जब मुझे time मिलेगा मैं आप सब की request पर वीडियो बनाऊंगी ऐसा नहीं है कि किसी एक की request पर मैंने वीडियो बनाई है और किसी के पर नहीं बनाऊंगी तो ऐसा नहीं है आप लोगों ने ऐसा आप कभी नहीं सोचना आप सब लोगों की individually बड़ी importance है और जिस जिस का भी मुझे comment आता है आप सब important है ऐसा नहीं है कि कोई important है और कोई नहीं है तो ये कुछ बाते मैंने आप लोगों से करनी थी बहुत बाते आज मैंने आप लोगों से कर ली है तो बहुत जल्दी मैं live आऊंगी मेरी कोशिश बहुत ज्यादा है तो मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ भी होती है कि आप लोग जो manifest करना चाहरे हैं वो जरूर हो आपकी जिन्दगी में और जरूर होगा क्योंकि you are worthy of love and you are lovable अपने आपको यह जरूर बताया करें इसी के साथ I'll see you in my next video Till then love you lots Bye Bye